दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्कूरू मेनुफेक्शरिंग बिजनेस के बारे और इस्कूरू का बिजनेस है कैसा बिजनेस है जिसमें एक बार इंवेस्ट्मेंट की जुरूत तो होती है लेकिन ये बिजनेस सालो साल चलता रहता है और अगर डिमांड की बात करें तो हर हाड़वेर सौफ में आपको अलग तरह और साइज की स्कूरू आपको बिक्ती हुई देखने को मिल जाएगी और दिन परति दिन इसकी डिमांड बढ़ नहीं वाली है क्योंकि जहाँ डिमांड होगा वहाँ इस कूरू की जरूत पड़ेगी ही और दोस्तो इस वीडियो में आपको बताओं कि आप कैसे इस बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं इस बिजनेस के लिए कौन कर से मसीन और रॉब मेटियल की जरूत होती है अब कर दिमांड है और आप कैसे इस वीडियो पे लास्तर दोस्तो अबर हमारा चैनल अभी तब सस्क्राइब नहीं किया है इस्क्रूग एक ऐसी वस्तु है जिसका उपयूग हर जगा किया जाता है चाये फ़र्णीचर का काम हो या कोई घर बनाना हर जगा SiCoo. काुपयोग किये जता है इस को बजार मैं बहूत ज्यादा पिकती है और इसका उपयोग देश के हर कोने में कियें है यहीत है सअती साथ जल्दी खराब ना होने के वजह से इस का इस बिजनेस में न Europeans के संभावना का यूज किया जता है उनके त्यार पड़क को जोड़ने में वैसे दोस्तों जो इस के बारे में जानते हैं उन्हें पता हिए कि इस कितना टाइप की होती है और इनकी क्या डिमांड है मार्केट में और आपको अगर इस को बारे में ज्यादा जनकारी चाहिए तो आप अपने एक इंच, दो इंच, तीन इंच, इत्यादी और अगर आप इस बिजनेस को सुरू करते हैं तो आप अपनी मसीनियों के द्वारा अलग-अलग इंडस्ट्री के लिए अलग-अलग टाइप के बड़ी-बड़ी वायर कंपनियों के द्वारा और आपको अलग-अलग साइज के इस्ट्रू बनाने के लिए अलग-अलग साइज के वायर का स्टॉक अपने पास रखना होगा जैसे 10 गेस, 20 गेस इत्यादी आप चाहें तो कोटेड वायर का भी यूज़ कर सकते हैं अपने बिजनेस के लिए जैसे जींग-कोटेड वायर, क्रोमियम-कोटेड वायर, निकल-कोटेड वायर इत्यादी आप स्टेमिलेस स्टील वायर के अलावा कार्बन स्टील, मेटल, ब्रास, निकल और अल्मुनियम वायर का भी यूज़ कर सकते हैं अपने स्क्रू के जो उसने स्टील वायर के अलावा आपको की जरत पड़ेगी अपने स्क्रू Divine के लिए, अपने इस्क्रू मैनिफेक्चरिंग बिजनेस के लिए, पहली heading जसमें इस्क्रू के हेड को तयार के जाता है वायर को कटकर के, और उसके बाद Thread Rolling जसमें वायर के न screw manufacturing में लगने वाले machine की screw को त्यार करने के लिए मेंली दो main machine की जुरुत होती है जिसे screw header machine और thread rolling machine कहते हैं और इसकी हलावा आपको पुरने plant के maintenance के लिए leth machine grinder और tool kit की जुरुत पड़ेगी जिसके जरी आप अपने machine के अलग-अलग parts, die, mold के त्यादी को अपनी जुरुत के हिसाब से fabricate कर सकें दोस्तों, screw header machine के जरीए screw के head को त्यार की जाता है machine के सामने wire के roll को इस तरह सेट किया जाता है कि वो घूम सके और wire का एक सीरा header machine में effects किया जाता है और उसके बाद machine wire को उसके required size में cut कर देती है और header machine में die लगती है और die की मदद से ही screw के head को save दिया जाता है और आपको जिस type का screw का head त्यार करना हो उस save की die machine में लगानी होती है header machine एक punch या दो punch के बाद open या close die की मदद से wire को jewelry size में cut कर screw के head को save देती है header machine automatic machine होती है और machine के दोरा screw का production होता रहता है header machine के दोरा 100 से 500 head एक minute में त्यार किये सकते है जो machine की production capacity पे depend करता है और ये 3 phase electricity के जरी अपरेट की जाती है market में आपको अलवा type के header machine मिल जाएंगे जिन्हें आप अपनी production capacity और budget के हिज़ाब से खरीच सकते है दोस्तो header machine के जरी है screw head को त्यार करने के बाद निकालेगा screw को thread rolling machine के hopper में डाला जाता है जहां hopper vibrate करता रहता है और इसकी मदद से screw को arranging order में नीचे की तरफ लाया जाता है और फिर screw के head को die की मदद से cut का save दिया जाता है और साथी साथ दो die के बीच screw को roll कर final screw त्यार किया जाता है thread rolling machine automatic machine होती है और hopper में screw को fit करने के बाद production स्टार्ट कर देती है और final screw को त्यार कर देती है thread rolling machine भी three phase electricity के जरी अपरेट की जाती है और market में आपको अलगलग type के thread rolling machine मिल जाएंगे जिने आप अपनी production capacity और budget के हिसाब से खरीच सकते हैं दोस्तो thread rolling machine से निकाले कर इस screw को cleaning और washing के लिए भीज़ दिये जाता है ताकि उनकी signing और quality अच्छी हो जाए और त्यार इस screw को अलगलग chemical की मदद से साफ किये जाता है और उसके बाद त्यार इस screw को अलगल पैकिंग बॉक्स में pack कर market में भेज दिये जाता है customer के requirement की इसाब से जैसे 120 पीस per box, 500 पीस per box इत्यादी दोस्तो अगर बात करें इस business में investment की तो छोटे level पे आप इस business की सुराद 20-25 लाग के अंदर कर सकते हैं और साथी साथ इस business के जरिए 10-15% का profit margin कमा सकते हैं और दोस्तो इस business को सुरू करने से पहले आप अपने business का registration जुरू करा लें जिससे की सरकार दोरत दी जारी सरकारी सुविदाओं का लाब मिलता रहे जैसे subsidy, loan, insurance, इत्यादी और अगर बात करें इस business की registration की तो सबसे पहले उद्योग अधार में registration कराना होता है ये सुद्धा online या फ्री में कोई भी अपने business का registration करवा सकता है उसके साथी साथ goods and service tax registration यानि GST का भी registration कराना होता है साथी साथ fire और pollution department से भी उनिसों की जरूत पढ़ती है और ये registration आप किसी C.A. की मदद से करवा सकते है दोस्तो इस group business को सुरू करने से पहले सारी जनकारी जरूत पता कर ले ताकि loss के chances ना के बराबर हो और आपको इस business को start करने में कोई भी दिक्कत आती हो या कुछ पूछना तो आप हमसे comment करके पूछ सकते है और हम उसका जोरू reply करेंगे तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो जोरू पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नएने बिजनेस आइडियो पहुचे सबसे पहले आपके पास